स्वागत है आप सभी का News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की महाडिबेट का और आज महाडिबेट में बात कि आखिर क्यों Congress के दिग्गज लोकसभा चुनाव लड़ने से इनकार कर रहे हैं, क्या उन्हें हार का डर है? kamal nath, digvijay singh सहित कई वरिष्ठ नेताओं के चुनाव लड़ने से इनकार करने की खबर है। तो एक तरफ जहां BJP चुनाव की तैयारियों में जुट गई है, गांव चलो जैसे अभियान चला रही है, Congress के बड़े नेताओं को अपना रही है, तो वहीं Congress के सामने प्रत्याशियों के चयन की चुनौती खड़ी है। इसी पर करेंगे आज मध्य प्रदेश की महाडिबेट। kamal nath, digvijay singh ये वो दिग्गज हैं जिनके इर्द गिर्द MP Congress की राजनीति घूमती रही है, लेकिन इस बार शायद वो लोकसभा चुनाव के मैदान में नजर ना आए। विधानसभा चुनाव में करारी हार के बाद Congress में पहले से ही हाहाकार मचा हुआ है। कई बड़े नेता पार्टी छोड़ रहे हैं और जो वरिष्ठ बचे हैं वो मैदान छोड़ते नजर आ रहे हैं। BJP पूरे जोश के साथ मिशन लोकसभा में जुटी है, तो Congress को BJP का मुकाबला करने के लिए उम्मीदवार नहीं मिल रहे हैं। विधानसभा चुनाव में हार के बाद Congress के सामने लोकसभा चुनाव बड़ी चुनौती है। kamal nath चुनाव न लड़ने की बात कह चुके हैं, digvijay singh भी चुनाव लड़ने से इनकार कर चुके हैं और भी कई वरिष्ठ नेता हैं जो चुनाव लड़ना नहीं चाहते हैं। ऐसे में Congress के सामने दमदार चेहरों का चयन चुनौती बन गया है। दिल्ली में आज Congress स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई। प्रदेश Congress अध्यक्ष जीतू पटवारी और नेता प्रतिपक्ष नेताओं के बायोडेटा लेकर पहुंचे। बैठक में मध्य प्रदेश की 29 लोकसभा सीटों के लिए प्रत्याशियों के नाम पर चर्चा हुई, लेकिन बड़े नेताओं के इनकार से पेच फंसता दिख रहा है। BJP ने इस पर निशाना साधा है और कहा है कि पूरे प्रदेश में Congress के नेता चुनाव लड़ने से भाग रहे हैं।
हमारे यहाँ इंदौर में कई Congress के नेताओं से बात करेंगे आप तो सब बोलेंगे कि हम लड़, नहीं लड़ेंगे, हम नहीं लड़ेंगे, सब भाग रहे हैं। और यही स्थिति अकेले इंदौर नहीं, मध्य प्रदेश की लगभग सभी सीटों पर है। एक आध सीट पर kamal nath जी शायद दम भर रहे हो या राजगढ़ से शायद digvijay singh जी दम भरे, बाकी मुझे नहीं लगता कि ये भी दम भरेंगे, क्योंकि पिछली बार का रिजल्ट और इस बार जो राममय भाजपा है, मोदीमय भाजपा है, इसलिए Congress कहीं दिखाई नहीं देगी।
तो Congress कहीं दिखाई नहीं दे रही है BJP नेताओं को इस चुनाव की जंग में। सवाल क्या है आज मध्य प्रदेश की महाडिबेट के, वो सवाल देख लेते हैं इस बड़ी स्क्रीन पर। पहला सवाल है, दिग्गजों का इनकार, क्या दिग्गजों को दिख रही है हार? दूसरा सवाल क्या है, चुनाव लड़ने से क्यों कतरा रहे हैं Congress के नेता? ये दूसरा अहम सवाल है। तीसरा सवाल क्या है वो भी देख लेते हैं। क्या Congress को नहीं मिल रहे हैं दमदार प्रत्याशी? इन्हीं सवालों पर आज फोकस रहेगी हमारी मध्य प्रदेश की Maha Debate और सवाल के जवाब हम ढूंढेंगे। हमारे साथ खास गेस्ट पैनल भी जुड़ चुका है, उनका परिचय आपसे करवा देते हैं। अजय सिंह यादव हैं, BJP नेता हैं, हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अभिनव बरोलिया हैं, प्रदेश प्रवक्ता हैं Congress के। सरमन नगेले हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। यश भारतीय हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं समाजवादी पार्टी के। और साथ ही सूर्य प्रकाश मैथिल जी राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आपको टीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। अभिनव बरोलिया जी, क्यों दिग्गज Congress के इनकार कर रहे हैं ऐसे समय में जब सबसे ज्यादा जरूरत इन्हीं दिग्गजों की है? अभिनव जी, आप तक आवाज पहुंच रही है मेरी सर? अच्छा, लगता है कि उन तक आवाज नहीं पहुंच रही है। वापस मैं आपसे कनेक्ट करती हूँ अभिनव जी, आ, आप सुन पाए तो जरा हमें हेड्सअप दे दीजिएगा। ठीक है। यश भारतीय जी, क्योंकि अलायंस के साथी अभी तक तो आप लोग हैं, इसीलिए दूसरा सवाल आपसे ले लेते हैं हम। जरा ये बताइए कि इस नाजुक घड़ी में जब एक तरफ BJP खुलकर नारा लगा रही है 400 पार का, दूसरी तरफ अलायंस के साथी छिटक रहे हैं और वहीं Congress के अंदर दिग्गज इनकार कर रहे हैं। BJP का सीधा सीधा कहना है कि डर रहे हैं ये हार से, इसीलिए भाग रहे हैं मैदान छोड़कर। आप तक भी आवाज नहीं पहुंच रही है मेरी?
नहीं अपर्णा जी, आपका आधा सवाल मैं सुन पाया, उसके बाद आवाज चली गई थी।
जी ठीक है सर। अभिनव जी, आप तक आवाज पहुंच रही है मेरी? ठीक है, नहीं उनसे मैच करने की कोशिश करें। ठीक है यश भारतीय जी, मैं वापस सवाल रिपीट कर देती हूं। हालांकि सवाल ये Congress से था कि जो Congress के दिग्गज इनकार कर रहे हैं, क्या लग रहा है आपको, क्योंकि आप अलायंस के साथी हैं अभी तक, इनकार की वजह क्या है? क्योंकि BJP तो कह रही है कि हार से डर रहे हैं इसीलिए भाग रहे हैं।
नहीं देखिए, ये तो Congress पार्टी का अपना अंदरूनी मामला है, कौन उनके यहाँ दिग्गज है, कौन उनके यहाँ कार्यकर्ता है, कौन उनके यहाँ नेता है, वो तय करेंगे किसको चुनाव लड़ाना है, किसको नहीं लड़वाना है। जैसे अगर बात करें तो अभी तक एनडीए का एक भी प्रत्याशी घोषित नहीं हुआ है। अगर इतनी चुनाव की तैयारी हमेशा चुनावी मोड में रहने वाली भारतीय जनता पार्टी, तो अभी तक तो मुझे लगता है कि दो तीन सूचियां आ जानी चाहिए थी पूरे देश भर में से।
ठीक है सर, आपकी बात को उठाऊंगी मैं।
तो अगर हम कयास लगाएं।
यश भारती जी लौट रही हूँ आपके पास। अभिनव जी शायद कनेक्ट हो गए हैं। जी अभिनव जी, आप सुन पा रहे हैं आप मुझे?
हाँ पूछिए अपर्णा जी, बताइए, मैं सुन नहीं पा रहा था, सर में पैच नहीं हुआ। बहुत बहुत नमस्ते आप।
जी जी नमस्कार सर, बहुत स्वागत है आपका। सर, BJP का गांव चलो अभियान शुरू हो गया है, एनडीए में लगातार कुनबा बढ़ाने का सिलसिला भी जारी है और खबर यह है मध्य प्रदेश Congress से कि दिग्गज इनकार कर रहे हैं चुनाव लड़ने से, जबकि पहली स्क्रीनिंग कमेटी की जब बैठक हुई थी तो मैक्सिमम मेंबर्स, जो मोस्ट ऑफ द मेंबर्स थे, उन्होंने मांगा माना ये बात डिमांड की थी कि दिग्गज चुनाव लड़े इस बार।
देखिए, मुझे ऐसा लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी और उनके सहयोगियों, ईडी, सीबीआई और आप सब लोगों को बहुत चिंता है Congress पार्टी और इंडिया गठबंधन वो कब अपने टिकट डिक्लेयर करेगी और कब सारी चीजें सामने आएंगी। तो बहुत जल्द ये सब सामने आएगा, क्योंकि हमें पहले भी मैंने आपको बताया अपर्णा जी, हम बहुत सारी ताकतों से लड़ रहे हैं भाजपा के साथ। एक तो ईडी से, सीबीआई से और कई ऐसी चीजें हैं जो भारतीय जनता पार्टी जिनका दुरुपयोग कर रही है लगातार। तो मैं इतना कहना चाहूंगा कि समय आने पर सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, कौन चुनाव लड़ेगा। और मुद्दे तो हमारे पास इतने सारे हैं कि जिन पर भारतीय जनता पार्टी के पास जवाब देने के लिए कुछ भी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी मुख्य रूप से इतना परेशान है, लगातार खरीद फरोख्त करती जा रही है, कभी लोगों को खरीदती है, कभी उन्हें डर दिखाती है। और देखिए, Congress पार्टी का इतिहास रहा है, वो आजादी की लड़ाई उसने लड़ी है, तो ये लड़ाई लड़ना भी कोई आसान नहीं है। हम जानते हैं कि हम ऐसी ताकतों से लड़ रहे हैं जो यहाँ पर विघटनकारी ताकतें हैं और जो आपसी सद्भाव खराब करने वाली जो पार्टी है भाजपा, जो सरकार अभी तानाशाह सरकार चल रही है यहाँ पर, तो हम इस चीज को बखूबी समझते हैं और लड़ेंगे, जीतेंगे।
सर बरोलिया जी, जब तक Congress में रहते हैं ना Congress के नेता, तब तक सबसे खराब पार्टी भाजपा नजर आती है, लेकिन जैसे ही दूसरा रास्ता चुनने की बात आती है सबसे पहले भाजपा की ओर ही भागते हैं Congress के नेता, जिनका मोह भंग हो जाता है पार्टी से। खैर, जब तक आप पार्टी के अंदर है जाहिर तौर पर पार्टी को डिफेंड करेंगे ही। अजय सिंह यादव जी, आपका भी इतिहास रहा है, अब वर्तमान में आप BJP के साथ हैं, जरा बता दीजिए सर कि जो Congress के ये सो कॉल्ड दिग्गज हैं वो इनकार कर रहे हैं, तो क्यों इनकार कर रहे हैं? क्योंकि अगर ऐसे वक्त पर ये हाँ करते, ये दिखाते कि हम लड़ेंगे नो मैटर what, कुछ भी परिणाम होगा, तो कार्यकर्ताओं का मनोबल क्या बढ़ता नहीं?
देखिए अपर्णा जी, Congress पार्टी में इस समय सबसे बड़ी जो दिक्कत है, Congress पार्टी आत्म अवलोकन करने के लिए तैयार नहीं है, जमीनी सच्चाइयों को समझने के लिए तैयार नहीं है। आज Congress के मध्य प्रदेश में दिग्गज नेता चुनाव लड़ने से मना नहीं कर रहे हैं। मैं तो Congress के प्रवक्ता से पूछूंगा, एक नेता का नाम तो बताएं जो कह रहा हो कि मैं चुनाव लड़ने के लिए तैयार हूं। मध्य प्रदेश में अभी तक Congress के किसी नेता ने नहीं कहा कि मैं लोकसभा चुनाव लड़ना चाहता हूँ। इस तरह के हालात क्यों बन रहे हैं? क्योंकि आपने जिस तरह से जनता के बीच में अपनी छवि बनाई, जनता को लगा कि Congress पार्टी इस समय ऐसे मुद्दों पे चल रही है जिनमें जनता तैयार नहीं है। भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा का आमंत्रण ठुकराना, क्या ऐसे मुद्दों पे जनता साथ हो सकती है?
भाई पीछे रुको, पीछे रुको दस मिनट।
ये सबसे बड़ा मुद्दा इस चुनाव में रहने वाला है। ये Congress पार्टी के नेताओं को समझना पड़ेगा। और बड़े-बड़े दिग्गज जिन्होंने पार्टी की सत्ता में भागीदारी करी, सत्ता का लाभ उठाया, वो आज भाग रहे हैं। digvijay singh जो पिछला चुनाव भोपाल से लड़े, पांच साल तक कहते रहे कि भोपाल से अगला चुनाव मुझे लड़ना है।
हम्म।
सरकार के समय भोपाल में सभी गतिविधियां उनके हिसाब से हुई, संगठन में नगर निगम से जिला पंचायत तक सारे काम उनके हिसाब से हुए। और अब जब चुनाव का समय आया है तो digvijay singh कह रहे हैं मेरी राज्यसभा का कार्यकाल बचा हुआ है दो साल का। दूसरी तरफ चाहे अरुण यादव हो, चाहे प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी जी हो, उमंग सिंघार हो, नेता प्रतिपक्ष है, तो ये स्वयं आगे बढ़ के नहीं आ रहे हैं। अजय सिंह हो, वो भी इनकार कर चुके हैं चुनाव लड़ने से।
ठीक है, आपकी बात पर बरोलिया जी कुछ कहना चाह रहे थे, जरा उनका कमेंट ले लेती हूँ फिर मैं आगे बढ़ती हूँ।
यहाँ तक कि झाबुआ में प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं, ऐसे में भी कोई नहीं आ रहा है।
जी बरोलिया जी।
मैं बस इतना बताना चाहूंगा अजय जी को कि हर लोकसभा से जिस तरीके से विधानसभा में दावेदारी आ रही थी ना, अजय जी भी दावेदारी थे हमारी पार्टी से, उनकी खड़गापुर से, इसी तरीके से लोकसभा में भी हमारे पास लगातार इतने रिज्यूम आ रहे हैं, लोग दावेदारी करना चाहते हैं। Congress पार्टी को आप तो ये बोलना चाह रहे हैं ना कि Congress पार्टी में digvijay singh जी ऑलरेडी सांसद हैं, लोकसभा, लोकसभा का चुनाव इसलिए नहीं लड़ रहा है, kamal nath जी विधायक हैं।
मैं वही तो पूछ रहा हूँ विनोद जी, बड़े नेताओं में किसने कहा कि वो तैयार है? बड़े नेताओं में कोई तैयार है चुनाव लड़ने के लिए? <laughs>
अरे अजय जी आप मैं जवाब दे रहा हूं, kamal nath जी विधायक है, जीतू पटवारी जी प्रदेश अध्यक्ष है, हमारे पास बहुत दावेदारी है और आज भी जनता का समर्थन
अरे एक बड़ा नेता तो नाम बोलिए, जीतू पटवारी बोले, उमंग सिंघार बोले, अरुण यादव बोले, digvijay singh तो प्रदेश अध्यक्ष का चुनाव नहीं लड़ते हैं। अरुण यादव प्रदेश
नहीं, जीतू पटवारी
है भरपूर।
अध्यक्ष के चुनाव नहीं लड़ते
अजय जी,
प्रदेश अध्यक्ष है, लेकिन मुझे जहां तक याद
थे, कांतिलाल भूरिया।
अब अजय जी आपको टोक नहीं रहा था मैं, अजय जी बोलने दीजिए ना।
पड़ता है जब विधानसभा चुनाव के नतीजे आए थे, जीतू पटवारी की ओर से rahul gandhi के लिए फोन गया था कि मैं लोकसभा चुनाव लड़ना चाहता हूं, तब rahul gandhi ने कहा था कि हमने आपके लिए कुछ सोच कर रखा है, और सोच कर रखा था तो प्रदेश की Congress की कमान दे दी थी उन्हें। खैर अभिनव जी लौटूंगी आपके पास, लेकिन सरमन नगेले जी, जहां एक तरफ BJP अपने दिल्ली से सांसदों को बुलाती है, मध्य प्रदेश चुनाव में उतार देती है, वहां कोई चू तक नहीं कर पाता एक आध को छोड़कर, और अब उन्हें आगे पद दिए दिए जाते हैं, वो तो अलग बात है, लेकिन यहां अगर दिग्गज राज्यसभा का हवाला दे रहे हैं या किसी और का हवाला दे रहे हैं तो क्या लगता है कि आखिर वजह क्या है?
देखिए अपर्णा जी, मेरा ऐसा मानना है कि Congress पार्टी में अब स्थिति ऐसी हो गई है कि सफलता के दावेदार हजार होते हैं और असफलता का दावेदार या असफलता की जिम्मेदारी कोई नहीं लेता है। जिस प्रकार से अभी जो एक सी वोटर का सर्वे आया है उसमें नरेंद्र मोदी जी की सरकार के बनने के आसार दिख रहे हैं, उनका एज है, तो जो असफलता दिख रही है Congress के बड़े नेताओं को, तो वो अब पलायन जैसी स्थिति कर रहे हैं, इससे उनको बचना चाहिए। अब जहां तक जो Congress पार्टी के संविधान की बात, उनके टिकट वितरण की बात और चुनाव लड़ने लड़ाने की बात है, उसमें मैं एक थोड़ा व्यवहारिक पक्ष और एक उनका जो संविधान कहता है वो मैं बता देता हूँ। देखिए, Congress पार्टी के जो हाईकमान है या पार्टी अध्यक्ष खड़गे जी या rahul gandhi जी, किसी भी नेता से मध्य प्रदेश क्या पूरे देश में किसी भी नेता से कहेंगे कि आपको लोकसभा का चुनाव, विधानसभा का चुनाव, पार्षद का, किसी का भी चुनाव आपको लड़ना है तो कोई इनकार नहीं कर सकता। ऐसा अभी तक तो दल बदल कर ले तो बात अलग है, जैसे कि राव उदय प्रताप ने किया था, भागीरथ प्रसाद जी ने भी किया था, तो वो बात अलग है, तो कोई इनकार नहीं कर सकता। अब जहां तक जो digvijay singh जी की बात आ रही है तो ये बिल्कुल सच्चाई है, रजिस्टर है एक डॉक्यूमेंट्स में कि अभी उनका कार्यकाल बचा है, लेकिन कार्यकाल उनका उन्नीस के अठारह उन्नीस के चुनाव में भी बचा था, लेकिन उस समय मध्य प्रदेश में Congress की सरकार थी, इसलिए उन्होंने दाव खेल लिया था। इस बार उनको लग रहा कि हमारा कुछ हो नहीं पाएगा।
हम्म
और मेरा ये मानना है कि अपने बेटे को लड़ाएं, वो लड़ें, भाई को लड़ाएं, जीतू पटवारी लड़े, उमंग सिंघार लड़े, kamal nath लड़े, नकुलनाथ लड़े, विवेक तनखा लड़े, जितने Congress के स्टार वार्ड सब चुनाव लड़े। अब मैं एक मुद्दे की बात और कहना चाहता हूं। देखिए अपर्णा जी, कि मध्य प्रदेश में Congress पार्टी को और भारतीय जनता पार्टी को जो लोकसभा चुनाव में जो वोट मिला था वो भारतीय जनता पार्टी को अट्ठावन प्रतिशत वोट मिला था और Congress को चौंतीस दशमलव पचास। तो BJP का लक्ष्य है कि हमारा दस परसेंट वोट बढ़ जाए और ओवरऑल यदि राष्ट्रीय स्तर पर देखें तो Congress को उन्नीस दशमलव इक्यावन मिला था और BJP को सैंतीस दशमलव तिरतालीस। लेकिन अभी जो हाल के पांच राज्यों के चुनाव हुए हैं वहां Congress पार्टी को 12 लाख अधिक मत मिला है BJP से।
हम्म।
लेकिन माननीय मोदी जी और BJP का लक्ष्य ये है कि हमारा ना केवल मत, हमारे विनिंग, हमारे कैंडिडेट बढ़े, बल्कि हमारा मत प्रतिशत भी बढ़ जाए, जिससे कि हम पूरे देश में उस बात को एक बहुत।
वोट शेयर बढ़ जाए, बिल्कुल सेवेंटी परसेंट तक का लक्ष्य लेकर चल रहे हैं और इसीलिए कुनबे को जोड़ने के लिए बूंद बूंद का ख्याल रखा जा रहा है। जहां से भी कसर रह जा, उनको लग रहा है कि यहाँ कसर बाकी है तो वहां से भी सपोर्ट को अपनाया जा रहा है या सपोर्ट को अपनी तरफ लाया जा रहा है। सूर्य प्रकाश मैथिल जी, एक तरफ तो वहां कुनबा बढ़ाने की तैयारी है, एक तरफ दूसरा कुनबा जो जोड़ा गया था पूरे लाव लश्कर के साथ वो लगातार फिल्टर हो रहा है। Congress के अंदर ही महाराष्ट्र से लेकर मध्य प्रदेश तक भगदड़ मची हुई है। क्या ये वो आ, एक कहावत है ना कि जब जहाज डूबता है सबसे पहले चूहे ही भागते हैं, क्या माना जाए ये तमाम वो लोग हैं जो दशकों तक पार्टी में रहे, क्रीम खाते रहे, लेकिन अब छोड़ साथ छोड़कर जा रहे हैं।
धन्यवाद। पहले तो आपको, आपके सभी दर्शकों को भारत माता की जय, वंदे मातरम और जय जय श्री राम। देखिए, अभी मैंने Congress के प्रवक्ता को भी सुना और साथ में समाजवादी पार्टी के जो प्रवक्ता हैं उनको सुना, साथ में जो पत्रकार महोदय उनको भी सुना। तो मेरे को ये जो कंक्लूजन निकला वो यही निकला कि इस समय तो भगदड़ मची हुई है Congress के अंदर, बुरी तरीके से हताश हैं, क्योंकि इनका खुद का जो इंटरनल सर्वे आया उसके अंदर भी ये मध्य प्रदेश के अंदर अपने आप को सिर्फ तीन या चार सीटें जीती हुई दिखा रहे हैं।
अगर इंटरनल सर्वे में ये चार सीटें जीती हुई दिखा रहे हैं तो आप ये सोचिए कि इनकी स्थिति क्या है। और एक और बात मैं कहना चाहता हूं आपको अपर्णा जी, जो रामद्रोही हैं उनको आज उम्मीदवार नहीं मिल रहे हैं चुनाव लड़वाने के लिए, ये सच बात है। जितनी भी सीनियर लीडरशिप है मध्य प्रदेश की, वो सभी किसी ना किसी तरीके से इस बार बहाना बनाकर चुनाव ना लड़ने के लिए तैयार है।
अजय यादव जी को बैठाया हुआ है, जी को क्यों बैठाया है आप?
क्या हो गया भैया? मुझे, मैं आपके बीच में बोला था क्या? शांति से सुन लीजिए पहले, थोड़ा सा, थोड़ा सा सुन लीजिए, सुन लीजिए, शांति से सुन लीजिए।
अरे जब भाजपा के प्रवक्ता बैठे हुए तो मेरा एक सजेशन है कि आपको बैठे, एक राजनीतिक विश्लेषक के रूप में बात कीजिए ना।
आपको सुनने का धैर्य रखना चाहिए, क्योंकि 2024 के बाद जैसे अभी आपको उम्मीदवार नहीं मिल रहे हैं, उसके बाद Congress ढूंढने से नहीं मिलेगी, क्योंकि जिन लोगों को भगवान श्री रामचंद्र लला विराजमान काल्पनिक लगते थे, राम सेतु तोड़ने के लिए तैयार थे, भगवान श्री राम का लगातार अपमान कर रहे थे संसद में खड़े होके कि बताइए
अगर राजनीतिक विश्लेषक है तो राजनीतिक विश्लेषक है तो राजनीतिक विश्लेषक भाजपा के आप बोल देते हैं आप कि हमें भाजपा के प्रवक्ता के रूप में बैठाइए। ये चीख चिल्लाहट क्यों कर रहे हो भैया?
मैथिल साहब, ये विश्लेषण नहीं हुआ आपका।
भगवान श्री राम कहां पैदा हुए।
आप जिस जिस गरिमा के साथ बैठे हैं, जिस पदनाम के साथ
आज उसी प्रकार से Congress के प्रवक्ता
ये ये
बैठे
जो हैं
ये
हैं, उसकी गरिमा
वो
इनको बैठाया क्यों है
बनाए रखिए।
कह रहे हैं कि हम चुनाव लड़वाएंगे,
आपने अपर्णा जी?
आपको विश्लेषण के लिए
अरे अभिनव बरोलिया जी एक मिनट,
चुनाव लड़वाने के लिए
बैठाया है,
जब नहीं नहीं
कैंडिडेट नहीं मिलेंगे आपको।
आपको विश्लेषण के लिए बैठाया, विश्लेषण कीजिए ना।
जिस समय आप लोग बोल रहे थे सूर्य प्रकाश मैथिल जी शांति से सुन रहे थे ना आपको।
तो ये ये भाजपा के प्रवक्ता का
नहीं तो अपर्णा जी, इसका
अरे आपकी जब
काम है हमसे
अर्थ ये थोड़ी है कि कुछ भी
बारी
हमको
बोलेंगे और
आएगी तब आप उन पर लगा
हम पे कटाक्ष
सुनते रहेंगे।
दीजिएगा आरोप जो आपको
करना।
लेकिन सही तथ्यों को तो
लगाना है। भाई उनका
ये
विश्लेषक भी रखेगा
विश्लेषण है,
अजय यादव जी का
ना।
उनका ज्ञान है,
कर्तव्य क्यों निभा रहे हैं यहाँ बैठ के? तो विश्लेषण करने बैठाया है दोनों पार्टियों का, तो वो करना चाहिए। ये हमें कोसने का काम क्यों कर रहे हैं?
देखिए अपर्णा जी, अपर्णा जी यदि यदि
तो विश्लेषण करके बता तो रहे कि Congress के इंटरनल सर्वे में क्या है।
अरे तो हमें क्यों कोस रहे हैं? हमेशा Congress पार्टी को कोसना।
अरे मैं आपको कोस नहीं रहा हूं भैया, सच बता रहा हूं आपकी असलियत। सुन लीजिए धैर्य से, सुनिए आपकी स्थिति,
अरे चीखो मत, चीखना हमें
नहीं नहीं
सुनिए सुनिए
भी आता है, हम भी आपको
देखिए चीखे मत, कोई
आपकी स्थिति।
आपकी असलियत बता देंगे।
शोर ना मचाए, शांति से।
ये भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के विश्लेषक बन के अपने राजनीतिक के आगे आरएसएस विश्लेषक लिख लो या भाजपा के विश्लेषक लिख लो।
अभिनव बरोलिया जी आप भी शांति से, सूर्य प्रकाश जी शांति से। देखिए एक साथ सब बोलेंगे, सबकी आवाज ओवरलैप होगी, किसी को कुछ हासिल नहीं होगा। ठीक है यश भारतीय जी मैं आपके पास आ रही हूँ।
बात करनी है पारदर्शिता से करो।
नहीं नहीं अपर्णा जी, मेरे को मेरा पूरा समय दे दीजिए, 20 सेकंड दीजिए मुझको पूरी करने के लिए।
जी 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 सूर्य प्रकाश जी ठीक है, शांति, आ रही हूँ।
ऐसा थोड़ी ना होता है कि यहाँ बैठ के आप हमें आपकी
मुझे चार लाइनें याद आती हैं
हाँ हाँ सूर्य प्रकाश जी
बातों को सुनने के लिए
अभी Congress के प्रवक्ता की
आ रही हूँ आपके पास।
नहीं बैठे,
बौखलाहट से।
बरोलिया जी एक मिनट, जब आप अपनी बात कहेंगे ना बारी बारी से अपनी बात कहिए सर प्लीज, एक मिनट, अब उनका समय खराब
आपका एक पारदर्शिता वाला विश्लेषण सुनने के लिए बैठे।
मुझे चार,
हो गया ना। सूर्य प्रकाश जी अपनी बात कंप्लीट कर लीजिए।
गुणगान करना है और जाना है तो चले जाइए, भाजपा की सदस्यता लेके प्रवक्ता बन जाइए।
देखिए मुझे चार लाइनें याद आती हैं Congress के प्रवक्ता के लिए। इनके पैरों के नीचे जमीन नहीं, कमाल ये है कि फिर भी इनको यकीन नहीं। इनको मध्य प्रदेश की विधानसभा चुनाव में धूल चटाई Congress को भारतीय जनता पार्टी ने और 9% का एज लिया।
अरे 40 सीटों पे हमने भी जमानत जब्त कराई है, सुन लो।
सुन लीजिए, लेकिन यहाँ बैठकर आप बड़ी बड़ी बातें कर रहे हो कि हर विधानसभा, हर
कर्नाटक में धूल चटा रही थी तेलंगाना
ठीक है सर, ठीक है ठीक है
संसदीय सीट पे
में
ठीक है, आप दोनों ही शांत हो जाइए, आप दोनों ही शांत हो जाइए, ठीक है।
हमारे पास इतना कैंडिडेट आ रहे हैं।
समझे ना, पूरे तरीके
यश भारतीय जी, यश भारतीय जी,
अरे पागल खाने बहुत सारे खुल गए हैं, अभी 2024 के बाद सारे Congress वहीं
19 में जो रिजल्ट आया था ना, वो
हमने भी।
जाएंगे।
समाजवादी पार्टी के लिए उत्साह बढ़ाने वाला नहीं रहा मध्य प्रदेश के अंदर। इस बार 24 से पहले अलायंस के भविष्य को लेकर पहले ही संकट और अब ऐसी स्थिति, आप अपनी पार्टी की लड़ाई को कितना मजबूत पा रहे हैं, क्या तैयारी है आपकी?
देखिए अपर्णा जी, हमारे देश में संविधान की व्यवस्था है, लोकतांत्रिक व्यवस्था है, उसमें हर पार्टी को अधिकार है चुनाव लड़ने का। जनता के बीच में जाते हैं, बेहतर विकल्प देते हैं। राजतंत्र नहीं है कि यहाँ एक पहले से एक राजा मान लिया जाएगा और उसी के गुणगान किए जाएंगे, उसी पे बात किए जाएंगे। जनता को जो विकल्प लगेगा उसको वो वोट करेगी। तो जनता के बीच में जनता की आवाज उठाएंगे। हो सकता है हमारी आवाज कम हो, हमें कम जनता पसंद करे, लेकिन जो मुद्दे हैं जनता से जुड़े हैं, जो सुशासन की बात करते हैं, हरदा पटाखा फैक्ट्री ने वो खोल दिया, उससे पहले पेटलावाद ने खोल दिया, गुना में सड़क दुर्घटना ने खोला, लगातार स्कूलों में जो हादसे दुर्घटनाएं हो रही हैं वो सुशासन खोल रहे हैं। तो जब घटनाएं हो जाती हैं तो खुद ही बात खुल जाती है। जो ये बड़े-बड़े दावे और बड़े-बड़े वादे कर रहे हैं, ये अभियान चला चला के जनता से वोट तो हासिल कर रहे हैं, पर जनता को कुछ दे नहीं रहे हैं। तो बात जनता को देने की हो रही है, जनता के हित की फैसले लेने की बात हो रही है। उन फैसलों में क्या हो रहा है? क्या बेहतर स्वास्थ्य, रोजगार, शिक्षा, जैसे हमारे भाई अभी भाजपा के नेता अजय भाई बैठे हैं, इससे पहले Congress की तरफ से बैठते थे, तो जो विषय ये उठाते थे आज वो विषय क्या भारतीय जनता पार्टी ने खत्म कर दी है? इनको भी सवाल भारतीय जनता पार्टी के अंदर करने चाहिए। तो अगर करेंगे तो जनता के हित के फैसले होंगे।
उसका जवाब जनता ने अभी चुनावों में दे दिया।
हम लोग राजनीति इसीलिए कर रहे हैं, चुनाव भी इसीलिए लड़ते हैं कि जनता के बीच में जाके।
उसका चुनाव अभी जनता
अरे अपर्णा
कौन चिल्लाने लगा?
ने जिस प्रकार से 9% वोट भारतीय जनता पार्टी को मिला
जी, मतलब ये विश्लेषक हैं कि कौन है, थोड़ा सा इनको समझाइए ना। आपका इतना
कौन है ये?
है,
अच्छा पैनल है
सूर्या जी,
प्रकार
और दर्शक
सूर्या जी आ रही हूं।
कौन है ये?
प्रकार से भारतीय
आपके इतने अच्छे हैं,
ये
जनता पार्टी
उस बीच में ये इंटरप्ट करना, इस
विश्लेषक है कि कौन है ये?
भारी
तरीके से
अरे
बहुमत से जीत
बोलना,
हमारे अजय भाई बैठे हैं यहाँ पर, अजय सिंह यादव, भाजपा के
के आई है, ये जवाब आप लोगों को है। लेकिन
नहीं,
प्रवक्ता।
प्रॉब्लम ये है कि आपके कानों में
ये, ये विश्-, ये विश्लेषण, ये,
ये आप कौन है भैया?
हुई है, आंखों पे चश्मा चढ़ा हुआ है, आपको ना सुनाई देता है ना दिखाई देता है, और यही कारण है कि आप बैठकर आप अगर प्रलाप कर रहे हैं।
मैथिल साहब, मैथिल साहब, मैथिल साहब, मैथिल साहब, आपने जय श्री राम के नारे के साथ में बात को शुरू किया था, तो भगवान श्री राम की थोड़ी मर्यादा रखिए, जिनके नाम का इस्तेमाल करके आपने डिबेट चालू करी, अमर्यादित मत बनिए, बात कीजिए, सरकार से सवाल कीजिए,
देखिए आप ये
मुझे मर्यादा ना सिखाए
जनता के हित में बात
नहीं,
राम के भक्तों की
कीजिए,
इसी बहस को
हत्या
हमारे हित की भी बात है।
रोकने में ना समय पूरा व्यर्थ हो जाता है।
करने वाले, मुझे मर्यादा ना सिखाए राम द्रोही, मुझे
सूर्य प्रकाश जी,
नहीं नहीं, ये, ये, ये मैथिल, मैथिल साहब, मैथिल साहब को बताना पड़ेगा ना,
मर्यादा ना सिखाए भगवान श्री राम सेवकों पर
देखिए
ये मैथिल साहब की
गोली
सूर्य प्रकाश जी एक मिनट, एक मिनट, अजय सिंह यादव जी कुछ कहना चाह रहे हैं, उन्हें उनकी बात कर लेते हैं पहले।
आवश्यकता क्या होती मेरे बीच में बोलने की।
BJP की तरफ से उनको जवाब देना, डिफेंड तो करना ही होगा उन्हें।
आया।
देखिए, देखिए अपर्णा जी, Congress पार्टी की यही दिक्कत है कि जहां सच्चाई सामने आती है तो वो अगर मगर ईडी, सीबीआई और विश्लेषकों के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगाने लगते हैं। अगर आप चुनाव में जनादेश को स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं, आप जनादेश से बड़ा कोई प्रमाण पत्र होता है क्या कि देश की जनता क्या चाहती है? देश की जनता 500 सालों से भगवान राम का मंदिर चाहती थी, वो मोदी जी ने बना के दिया और आप प्राण प्रतिष्ठा को ठुकरा रहे थे।
तो वही तो हम बता रहे हैं आपको अजय सिंह,
देश में चाहे राशन योजना हो, चाहे प्रधानमंत्री आवास योजना हो, नल जल योजना
छह महीने में सात चुनाव हुए,
नहीं
हो,
इसमें Congress
बरोलिया जी, आप, आप बीच में मत बोलिए ना आप।
प्रत्येक परिवार के लिए स्वास्थ्य हो, ये सभी चीजें प्रधानमंत्री मोदी जी ने दी हैं। देश को आज महाशक्ति बनाने का काम पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था भारत को बनाया तो मोदी जी की सरकार ने बनाया। तो क्या ये सारे आंकड़े बदल जाएंगे? Congress पार्टी आत्म अवलोकन करने की बजाय दोषारोपण कर रही है। और मैं तो कहता हूं आप एक विपक्ष हैं तो विपक्ष की भूमिका, भूमिका निभाइए, आत्म अवलोकन करिए।
ठीक है बरोलिया जी, इंट्रोस्पेक्ट नहीं कर रही है Congress.
दो तीन बार कहा हम जैसे लोग चले गए तो ये भी आप नहीं समझ पा रहे हैं। आपको आत्म अवलोकन करना चाहिए, नहीं तो कहीं के नहीं रहेंगे।
जी जी अपर्णा जी,
digvijay singh और rahul gandhi के अलावा कोई नहीं बचेगा Congress पार्टी में जिस रास्ते पर चल रही है।
देखिए देखिए अजय जी ने, मैं गुस्सा और बहस हाँ गलत होता है, अजय सिंह जी ने पक्ष रखा और मैं अपना पक्ष, मैं इतना कहना चाहूंगा, हम अब
जी
चाहूंगा, हम अब पिछले छह महीने में जो चुनाव हुए सात राज्यों में, हम तीन राज्यों में जीते हैं, जबरदस्त जीत।
पिछले छह महीने में चुनाव हुए सात राज्यों में, हम तीन राज्यों में जीते।
कर्नाटक, तेलंगाना, हिमाचल, तीन राज्यों में हम हारे, उसका अवलोकन किया हमने, कहाँ कमजोरी है। हमारे इंटरनल सर्वे में अगर चार सीटें आई हैं तो हमको, हम, हमको उस पर काम करना है कि हमारी ज्यादा तो आज शिखर पर है भाजपा, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में, वो शिखर से उसको नीचे ही आना है, ऊपर नहीं जाना है। उस शिखर से नीचे लाने का काम हमको करना है। भाजपा को अपनी मेहनत दक्षिण में करनी है, नॉर्थ ईस्ट में करनी है, बंगाल में करनी है, महाराष्ट्र में करनी है। हम पूरी मेहनत से काम करेंगे। आज इंडिया गठबंधन के खिलाफ,
शिखर से भी ऊपर जाएगी भाजपा अभिनव जी, 400 पार जाएगी।
अरे ठीक है सर, ये आपका जो
अपर्णा, अपर्णा जी मैं समय चाहूंगा।
अभिनव जी, अभिनव जी, कुछ तकनीकी दिक्कत है, आपकी आवाज आप फ्रीज हो रही है स्क्रीन और आपकी आवाज नहीं आ पा रही है।
nath कहते हैं चुनाव लड़ूंगा, पार्टी का नाम नहीं ले रहे, कौन सी पार्टी से लड़ना है। इससे ज्यादा स्थिति क्या हो सकती है Congress की।
मैं लौटूंगी आपके पास। अजय जी आप शांत हो जाइए अब जरा। सूर्य प्रकाश जी कुछ कहना चाह रहे हैं बहुत देर से। सूर्य प्रकाश जी, इसके बाद मैं जाऊंगी यश भारती जी के पास, और सरमन सर तो वेट कर ही रहे हैं। जी सूर्य प्रकाश जी।
देखिए अपर्णा जी, अभी मैं पहले जब बोलना शुरू किया तो जिस प्रकार से Congress और समाजवादी पार्टी के प्रवक्ताओं ने मेरी आवाज दबाने की कोशिश की, ये दिखलाता है कि किस प्रकार से अपनी बौखलाहट को दिखा रहे हैं।
अरे सर, आपके नाम में सूर्य, आपको कौन दबा सकता है?
लेकिन मैं कहना चाहता हूं, मैं कहना चाहता हूं, देखिए यहाँ पर अभी Congress के प्रवक्ता लंबी चौड़ी छोड़ रहे थे, जब पंद्रह महीने की सरकार इनकी बनी थी तब इन्होंने किया क्या था? ट्रांसफर उद्योग चलाया था, कोरोना की जनता, कोरोना से जनता त्राई त्राई कर रही थी, तब लोग ये क्या कर रहे थे?
अरे क्या बात है, शब्दावली तो सही यूज करो, क्या लंबी लंबी छोड़ रहा है, इसको बैठा लिया है यहाँ पर।
एक मिनट बरोलिया जी, एक मिनट बोलने दीजिए ना उन्हें, अपनी बात कहने दीजिए,
तब ये केवल और केवल, ये कोई बात होती है क्या? ये कौन बदतमीजी कर रहा है?
बार बार डिस्टर्ब मत कीजिए। और आपकी आवाज वैसे भी आ ही नहीं रही, तकनीकी दिक्कत है।
बदतमीजी आप कर रहे हो, हम थोड़ी ना कर रहे।
जी जी
अपनी खुद की शब्दावली देख लीजिए।
अभिनव जी एक मिनट,
देखिए
नहीं आखिरी का एक मिनट बचा है, उसमें बात नहीं हो पाएगी। जी सूर्य प्रकाश जी।
देखिए उस समय में kamal nath जी जैकलिन फर्नांडिस के साथ आईफा अवार्ड करा रहे थे जब प्रदेश को कोरोना की आपदा परेशान कर रही थी।
ये आ गए बदतमीजी करने, इनको बदतमीजी करने के लिए बैठाया है क्या विश्लेषक को?
ये फिर कूदने लग
ये विश्लेषक बड़ा
अरे बरोलिया जी किस
गए बीच में।
बदतमीजी के
तरह के शब्दों का इस्तेमाल
ये इनके
साथ बात कर रहे हैं,
कर रहे हैं आप?
पैरों में किसी ने क्या घुंघरू बांध दिया है
शब्दों का इस्तेमाल कर नहीं रहे हैं सही
सबका
ये छम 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 किए जा रहे हैं?
से। ऐसे इंसान को तो टोकेंगे ना, इतने बदतमीज
ये इनको वर्बल डायरिया है। इनको अगर वर्बल डायरिया है तो
अपर्णा जी मुझे समय दे
एक मिनट
इंसान के साथ फिर
दीजिए।
एक
एम्स खुला है भैया,
बदतमीजी की।
मिनट एक मिनट, आपकी को
जाएंगी तो बुरा
बड़े डॉक्टर को जाओ
किसी की बात समझ नहीं आ
लगेगा।
और इलाज करवाओ।
रही, सब एक साथ बोल रहे हैं यहाँ पर,
ऐसे विश्लेषक के साथ विश्लेषण करने बैठ गए यहाँ पर।
कुछ समझ नहीं आ रहा, आवाज डाउन कर दीजिए, कुछ समझ नहीं आ रहा। आप ऐसे तकनीकी दिक्कत, वैसी आपकी आवाज आधी आ रही है आधी नहीं आ रही है, जो बोलना चाह रहा है वो भी नहीं बोल पाएगा।
जी देखिए अपर्णा जी, जिस प्रकार से माननीय प्रधानमंत्री जी ने नल से जल की योजना से हर घर में जल पहुंचाने की कोशिश की, जिस प्रकार से दो करोड़ से ज्यादा पक्के मकान दिए, देश की अर्थव्यवस्था पांचवी सबसे बड़ी बनी। इस देश के अंदर पहले हथियार मंगाए जाते थे, आज हथियार बेचे जा रहे हैं विदेशों के अंदर। और भारत के अंदर जिस प्रकार से रेलवे के तिकड़ों
तो आप कहना चाह रहे हैं कि मोदी जी का ही जो गारंटी है उसी पर विश्वास करेगी ना आम जनता, ठीक है
दस साल में मोदी जी तो लाए ये सब, उसके पहले कुछ भी नहीं था।
और क्या, मोदी की
सूर्य प्रकाश जी।
यश भारती जी।
गारंटी सबसे मजबूत है। और मैं आपको बता दूं, rahul gandhi जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश छोड़ के साउथ इंडिया भागे, और अभी एक
अपर्णा जी अब मेरे समय को दे दें, सूर्य जी
समय इतना ही था
न्यूज और है कि
अभी शांत हो जाएंगे तो
मेरे पास, ठीक है।
सोनिया गांधी चुनाव।
मध्य प्रदेश की Maha Debate में शामिल होने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।
अब, अब मुझे बोले, देखिए अपर्णा जी, हरदा।
देखते हैं कि दिग्गज जो अभी इनकार कर रहे हैं और Congress से कह रही है कि उनके पास बायोडेटा भरमार है, कौन कौन से नाम निकलकर सामने आते हैं जब ये टिकट अनाउंस किए जाएंगे, और देखते हैं कि कितने दिग्गज आगे आते हैं अपने कार्यकर्ता जो जमीन पर काम करते हैं उनका मनोबल बढ़ाने के लिए। फिलहाल Maha Debate में इतना ही, खबरें लगातार जारी हैं, जुड़े रहिए।